तो फिर ये बताइए कि ये ये जो विरोधी कहते हैं कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बीजेपी जीत ही नहीं सकती अगर पाकिस्तान और मुसलमानों का जिक्र ना हो तो। यही दो लोग हैं जो आपको जिताते हैं।
मुझे एक बात बताइए, मैंने आपका ट्वीट भी देखा था। जब हम लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मना रहे थे, तब समाजवादी पार्टी के मुखिया लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को अपमान कर रहे थे और जिन्ना का महिमा मंडन कर रहे थे। आपने भी उसमें ट्वीट किया था।
हम्म।
जब हम लोग प्रदेश के युवाओं को कोरोना कालखंड में हमारे सामने एक चैलेंज आया था, क्योंकि ऑनलाइन एजुकेशन और ऑनलाइन एग्जामिनेशन की बात आपने देखा होगा, दो साल के अंदर बच्चों की ज़्यादातर पढ़ाई के साथ-साथ
ऑनलाइन हो गई है।
एग्जामिनेशन की समस्या है, उनको केवल प्रमोट कर दिया गया ज़्यादातर को। कोरोना का भी कोई भरोसा तो है नहीं कब तक चलेगा। प्रभावी वैक्सीन है, उसका असर भी है, प्रभाव भी है, लेकिन इस सब के बावजूद हमें कोई एक सिस्टम तो देना पड़ेगा। तो मैंने सर्वे करवाया, मैंने कहा भी मालूम करो कि कितने बच्चों के पास टैबलेट और स्मार्ट स्मार्टफोन है, किनको टैबलेट दिया जाना चाहिए, क्योंकि टैबलेट उतने प्रोडक्शन हो नहीं पा रहे हैं, चिप्स नहीं मिल पा रही है, आ नहीं पा रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं। देख करके मैं ताज्जुब कर रहा था कि एक बड़ी पैमाने पे बच्चों के पास ये सुविधा नहीं थी। तो हमारी सरकार ने जुलाई अगस्त 2020 में 21 में निर्णय लिया, उन संस्थाओं से कहा, मैंने कहा इन बच्चों को टैबलेट स्मार्टफोन उपलब्ध कराओ। ऑनलाइन एग्जाम हुआ, बहुत अच्छे परिणाम उसके आए। हमने एक करोड़ युवाओं को टैबलेट और स्मार्टफोन देने का निर्णय लिया।
हम्म।
जिस दिन हमने ये कार्यक्रम रखा था उसी दिन समाजवादी पार्टी ने पाकिस्तान का गुणगान गाना शुरू कर दिया। ये जिन्ना हो या पाकिस्तान, बीजेपी इन मुद्दों को लेके नहीं आई। हाँ, अगर कोई व्यक्ति शुरुआत करेगा तो अंत तो हम लोगों को करना ही होगा ना।
ABP News आपको रखे आगे।